नमस्कार दोस्तों आपका हमाय चैनल भी अजी फूट सफारी में स्वागत है और आज हम आपको बना के दिखाएंगे राम लड्डू की चार्ट वैसे राम लड्डू इस पेसली सर्दियों में खाय जाते हैं और यह दिल्ली की फैमस डेशों में एक है तो शुरू करते हैं राम लड्डू की चार्ट तो इसके लिए हमने सबसे पहले राम लड्डू ले लिए हैं जो की चरी की दाल और मुंग की दाल को पीस कर बनाए गए हैं बहुत यह आसारी से घर में बना लिए जाते हैं तो अब हम इसको शुरू करेंगे ठीक है तो यह राम लड्डू है ज तो इसलिए सर्द्यों में ही खाया जाता है, तो सर्द्यों में मूली आसानी से मिल जाती है, तो इसलिए हम इसको शुरुआत करेंगे, और हमाई चैनल को आप लाइक कीजेगा, अगर हमाई डेश आपको पसंद आती है, तो उसको शेयर भी कर सकते हैं, तो शुरू करते हैं, हम राम लड्डू को प्लेट में लगा लेंगे जैसा कि आपको दिख रहे हैं और इसके आद हम इसको शुरुआत करेंगे अपनी खटी मिठी चटपटी चटनी के साथ जो कि हारी मिठ्स से बनी हुई धनी के साथ में और इसमें हमने लाल मिठ्स बगरब डाली हुई है साथ के लिए इसमें कालव नमक भी डाला गया है सर्दियों में क्योंकि चल जाता है क्योंकि इसके बर जब मूली आएगी तो बहुत अच्छी लगेगी तो अब यह हरी चटनी के बाद हम इसमें डाल रहे हैं मीठी चटनी जो की अर रोट से बनी हुई है यह यह एक नहींतर यह बनाए जाते है अब आपम इसको गार्निस करेंगे मूली के लच्छे और प्याज के बारी कट हुए पीसो के साथ तो बस इतनी आसानी से बन जाती है यह राम लड्डू चार्ट घर पर तो हमारी राम लड्डू की चार्डबन कर तयार है आपको कैसे लगी हमें कमेंट करके बताएं और कहां से आप देख रहे हैं यह भी हमें कमेंट करके बताएं और हमाई चैनल को सब्सक्राइब लाइक शेयर हमाई वीडियो को करते रहेगा और इसी तरह हम आपके साथ मिलते रहेंगे और नए नी डिश बनाते रहेंगे तो आनंद लीजिएगा राम लड कीजिएगा राम लड्डू को तो आपके लिए राम लड्डू तयार है नमस्कार